नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है उनतीस मई बुधवार दोपहर सवा एक बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। राजस्थान में मेधावी विद्यार्थियों को आचार संहिता के बाद मिलेंगे टैबलेट। सांचौर में दो बड़े तस्करों की डेढ़ करोड़ की संपत्ति फ्रीज। दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे से गिरकर पलटी स्लीपर बस, युवती की मौत, 25 घायल। राजस्थान बोर्ड की दसवीं का रिजल्ट आज शाम पांच बजे होगा जारी। आरबीआई का retail director mobile app launch. और अब खबरें विस्तार से सुनिए। राजस्थान में शिक्षा सत्र 2021-22 और 22-23 के पिचपन हजार सात सौ सत्ताईस मेधावी विद्यार्थियों को लोकसभा चुनाव आचार संहिता के बाद टैबलेट का वितरण किया जाएगा। शिक्षा निदेशालय ने इस संबंध में तैयारियां शुरू कर दी हैं। सरकारी स्कूलों के समस्त वर्गों के मेधावी स्टूडेंट्स जिन्होंने 2022 और 2023 के तहत आठवीं, दसवीं व बारहवीं कक्षा की बोर्ड परीक्षाओं में पिछहत्तर प्रतिशत या इससे अधिक अंक अर्जित किए हैं, उन्हें वरीयता के आधार पर टैबलेट का वितरण किया जाएगा। माध्यमिक शिक्षा निदेशालय ने पात्र विद्यार्थियों की सूची तैयार कर ली है। सांचौर जिले में अवैध मादक पदार्थों की तस्करी करने वाले आरोपियों को सख्त संदेश देने के लिए सांचौर पुलिस ने पहली बार दाता गांव के दो तस्करों की संपत्ति कुर्क करने को लेकर फाइल दिल्ली भेजी थी, जिसमें सांचौर पुलिस को बड़ी राहत मिली है। एसपी हरिशंकर ने बताया कि मादक पदार्थ के तस्कर भूताराम उर्फ भभूता राम के खसरा नंबर एक हजार चार सौ पिचपन बटा पाँच सौ अस्सी में 200 वर्ग मीटर पर बने करीब 50 लाख के मकान, सात सौ चौवालीस ग्राम सोने के आभूषण को फ्रीज किया गया है। इसी तस्कर के भाई जेता राम पुत्र चोखा राम के करीब 50 लाख के मकान को फ्रीज किया गया है। दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस हाईवे पर हरिद्वार से जयपुर जा रही स्लीपर बस डिवाइडर को तोड़ते हुए 10 फीट नीचे गिरकर पलट गई। घटना के बाद सवारियों में चीख पुकार मच गई। हादसे में एक युवती की मौत हो गई, वहीं 25 से ज्यादा लोग घायल हो गए। घायलों को जिला अस्पताल दौसा में भर्ती कराया गया है। हादसा बांदीकुई दौसा में सोमाडा गांव के पास बुधवार सुबह करीब साढ़े पांच बजे हुआ। जानकारी के अनुसार स्लीपर बस हरिद्वार से जयपुर जा रही थी, जिसमें करीब 40 से अधिक लोग सवार थे। अचानक ड्राइवर को नींद की झपकी आने से हादसा हो गया। राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की ओर से दसवीं व प्रवेशिका का रिजल्ट आज बुधवार शाम पांच बजे घोषित किया जाएगा। इसके लिए सभी तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। बोर्ड सेक्रेटरी कैलाश चंद्र शर्मा ने बताया कि बोर्ड प्रशासक और संभागीय आयुक्त महेश चंद्र शर्मा रिजल्ट जारी करेंगे। दसवीं में दस लाख बासठ हजार तीन सौ इकतालीस स्टूडेंट्स रजिस्टर्ड हुए थे। परीक्षा सात से तीस मार्च के बीच हुई थी। पिछले साल दसवीं का रिजल्ट नब्बे दशमलव चार नौ प्रतिशत रहा था। यह रिजल्ट परीक्षा समाप्ति के पचास दिन बाद जारी किया गया। इस साल लोकसभा चुनाव के कारण देरी हुई और रिजल्ट करीब साठ दिन बाद जारी होगा।
रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 28 मई को आरबीआई रिटेल डायरेक्ट का मोबाइल ऐप लॉन्च कर दिया है। इसके जरिए रिटेल निवेशक गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को ऑनलाइन खरीद और बेच सकते हैं। वहीं इंडियन रेलवे कैटरिंग एवं टूरिज्म कॉरपोरेशन यानी आईआरसीटीसी का वित्त वर्ष 2024 की चौथी तिमाही जनवरी से मार्च में मुनाफा सालाना आधार पर दो प्रतिशत बढ़कर दो सौ चौरासी करोड़ रुपए हो गया है। शिक्षा मंत्री मदन दिलावर ने congress के प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा के बयान को सही बताते हुए कहा कि डोटासरा सही बात कह रहे हैं कि भजनलाल सरकार के मंत्री भ्रष्टाचार में जीरो हैं। मदन दिलावर ने कोटा में वीडियो बयान जारी कर कहा कि यह सही बात है कि भजनलाल सरकार के मंत्री भ्रष्टाचार कर ही नहीं सकते। congress ने 70 लाख विद्यार्थी आशार्थियों को लूटा है। दिलावर ने कहा, इनको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। ashok gehlot व गोविंद सिंह डोटासरा जल्द ही तिहाड़ जेल जाने वाले हैं। वे वहां केजरीवाल से मिल सकेंगे। जयपुर में नौतपा के पांचवें दिन बुधवार को भी भीषण गर्मी पड़ेगी। मौसम विभाग ने अगले 24 घंटे भीषण गर्मी का रेड अलर्ट जारी किया है। इस दौरान तेज गर्मी के साथ लू चल सकती है। भीषण गर्मी के बीच जयपुर में एक ऑटो ड्राइवर ने सवारियों को राहत देने के लिए ऑटो पर खसखस की टांटियां लगाई हैं और इन पर पानी का छिड़काव किया जाता है। जब ऑटो चलता है तो गर्म हवा की जगह ठंडी हवा महसूस होती है। उधर नगर निगम हेरिटेज ने भी भीषण गर्मी में काम कर रहे सफाई कर्मचारियों को छाछ पिलाकर राहत देने की कोशिश की। राजस्थान लोक सेवा आयोग ने विधि रचनाकार विधि एवं विधिक कार्य विभाग परीक्षा 2024 के अभ्यर्थियों को ऑनलाइन संशोधन का अवसर दिया है। अभ्यर्थी बुधवार से 7 जून तक ऑनलाइन संशोधन कर सकेंगे। साथ ही कैंडिडेट्स अपना आवेदन फॉर्म विड्रॉ भी कर सकते हैं। आरपीएससी की ओर से विधि रचनाकार परीक्षा 2024 का आयोजन 14 जुलाई को किया जाना प्रस्तावित है। अभ्यर्थी बुधवार से 7 जून तक नाम, फोटो, पिता का नाम, जन्मतिथि व लिंग के अतिरिक्त संशोधन ऑनलाइन कर सकते हैं। संशोधन के लिए अभ्यर्थियों को ई मित्र ऑनलाइन बैंकिंग के जरिए पांच सौ रुपए का शुल्क जमा कराना होगा। ऑफलाइन संशोधन स्वीकार नहीं किए जाएंगे। पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश में रविवार को आए रेमल तूफान का असर मंगलवार 28 मई को नॉर्थ ईस्ट में दिखा। मिजोरम में लगातार बारिश और लैंडस्लाइड में 27 लोगों की मौत हो गई। इनमें 14 लोगों की मौत आइजोल में एक पत्थर की खदान ढहने से हुई। मरने वालों में दो बच्चे भी शामिल हैं। करीब 8 लोग लापता हैं। असम में भी तेज हवाओं के साथ बारिश हुई। अलग-अलग घटनाओं में एक महिला सहित 4 लोगों की मौत हो गई, 18 घायल हो गए। नागालैंड में 4 लोगों की मौत हो गई और 40 से ज्यादा घर तबाह हो गए। कोटा में अभिभाषक परिषद न्यायालय परिसर को नो पार्किंग जोन घोषित करने की तैयारी में है। मंगलवार को इस संबंधी सूचना जारी की, जिसमें कहा गया कि कोई भी वकील या मुंशी 29 मई से न्यायालय परिसर में अपने वाहन खड़े नहीं करे। सूचना गेट नंबर 1 व वकीलों के चैम्बर्स के बाहर नोटिस बोर्ड पर लगाई गई है। पेशियों पर आने वाले भी वाहन न्यायालय परिसर में ले आते हैं, जिससे आवागमन में परेशानी आती है। उल्लेखनीय है कि अभिभाषक परिषद ने साल 2018 में भी न्यायालय परिसर को नो पार्किंग जोन घोषित किया था।
सीकर में पानी सप्लाई की मांग को लेकर गोकुल का बास के सैकड़ों ग्रामीणों ने खंडेला जलदाय विभाग पर प्रदर्शन किया। महिलाएं जलदाय विभाग के बाहर धरना लगाकर बैठ गई। ग्रामीणों का कहना है कि खंडेला क्षेत्र में पानी की भयंकर समस्या है, लोग पानी के लिए दर दर भटक रहे हैं। एडवोकेट गोकुल चंद्र गोदारा ने कहा कि गोकुल का बास सहित संपूर्ण खंडेला क्षेत्र में पानी की भारी किल्लत बनी हुई है। इसे लेकर ग्रामीणों ने जलदाय विभाग के कार्यालय के बाहर विरोध प्रदर्शन किया। कोटा में शुद्धाद्वैत प्रथम पीठ श्री बड़े मथुराधीश मंदिर पाटन पोल पर ठाकुर जी का नाव मनोरथ हुआ। इस दौरान भगवान मथुराधीश प्रभु के नौका विहार की झांकी के दर्शन करने के लिए श्रद्धालु उमड़ पड़े। भक्तों ने ठाकुर जी के साथ यमुना मैया के जयकारों से भवन को गुंजा दिया। मनोरथ के दौरान प्रभु के बगीचे में कमर तक जल से भरा गया। इसमें नाव का मनोरथ किया गया। जल में विविध प्रकार के इत्र घोले गए। मोगरे, गुलाब, कमल आदि के पुष्प और लकड़ी से बने हुए मगरमच्छ और कछुए समेत विभिन्न खिलौने तैराए गए। बीकानेर से सटी भारत पाक सीमा पर 48 से 50 डिग्री तापमान के बीच भी बीएसएफ के जवान मुस्तैद है। मंगलवार को आग की लपटों जैसी सूरज की किरणें तापमान 48.3 डिग्री और गर्मी का एहसास 50 डिग्री से भी ज्यादा था। ऐसे हालात में खुद को सिर से लेकर पांव तक कपड़ों से ढके हुए बीएसएफ की महिला और पुरुष जवान तारबंदी के पास गश्त करते नजर आए। वर्दी के साथ मुंह पर स्कार्फ, आंखों पर धूप का चश्मा पहने हुए थे। केवल हाथ नंगे थे क्योंकि राइफल थामे हुए थे। करीब चौहत्तर दिन से वन विभाग को चकमा दे रहा लेपर्ड जोधपुर के माचिया सफारी में घुस आया है। रविवार रात इस लेपर्ड ने तेरह चिंकारा काले हिरण का शिकार कर डाला। वन्यकर्मी यहां अकेले ड्यूटी देने से घबरा रहे हैं। यहां तीन पिंजरे लगाए गए हैं। मंगलवार को यहां छुट्टी होने के कारण टूरिस्ट की एंट्री बंद थी। एडवाइजरी जारी करते हुए बुधवार से एंट्री जारी रहेगी। सभी कर्मचारियों को अलर्ट मोड पर रहने के निर्देश दिए हैं। सूत्रों के अनुसार लेपर्ड की फाइट काले हिरणों के झुंड के साथ हुई थी। काले हिरणों पर पंजा और बाइट के निशान भी थे। लेपर्ड ने चिंकारा के झुंड पर हमला किया था। राजस्व एवं उपनिवेशन विभाग के प्रमुख शासन सचिव और जोधपुर जिला प्रभारी सचिव दिनेश कुमार ने मंगलवार को जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी विभाग, नगर वृत्त जोधपुर, उमेद अस्पताल एवं जोधपुर विद्युत वितरण निगम के कॉल सेंटर का औचक निरीक्षण कर व्यवस्थाओं का जायजा लिया। उन्होंने जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी विभाग के कॉल सेंटर पर पहुंचकर उपभोक्ता की ओर से दर्ज शिकायत की प्रक्रिया की जानकारी ली। उन्होंने अधिकारियों को निर्देश दिए कि हेल्पलाइन नंबर पर दर्ज होने वाली शिकायत को संबंधित अधिकारी के पास त्वरित ट्रांसफर किया जाए ताकि उस पर त्वरित कार्रवाई की जा सके। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। फिर हाजिर होंगे और बड़ी खबरों के साथ।